और अब हम बात करते हैं classification of Arthropoda. Very important part, ध्यान से समझना, सिखा दूंगा मैं सारा, याद हो जाना चाहिए आपको, थोड़ा बहुत तो लर्न करना ही पड़ेगा। मैं कुछ चीज़ें जो पहले जनरल फीचर्स में बताई है उनको वापस अभी हम रिवाइज भी करेंगे। चलिए क्लासिफिकेशन। तो हमारा ये जो फाइलम आर्थ्रोपोडा है, फाइलम आर्थ्रोपोडा, इसे हम सिक्स सब फाइला में डिवाइड करते हैं। There are six sub phyla. सबसे पहला है ट्राइलोबाइटोमोर्फा। ट्राइलोबाइटोमोर्फा बड़ा फाइलम है ना बच्चों, लार्जेस्ट फाइलम है ये, है ना। Over two three named species जो हैं वर्ल्ड में इस अर्थ पे, दे बिलोंग्स टू आर्थ्रोपोडा, इसलिए इसमें क्लासिफिकेशन भी थोड़ा इसका कॉम्प्लिकेटेड तो रहेगा। ये जो मैं आपको बता रहा हूँ ये इसमें सब फाइला है बच्चों, these are सब फाइला, है ना। तो पहला कौन सा हुआ, ट्राइलोबाइटोमोर्फा। दूसरा जो सब फाइला है वो है चेलीसिरेटा। चेलीसिरेटा हम्म, बोलते रहे आप जब भी ये चेलीसिरेटा। और तीसरा जो रहेगा वो है मेंडिबुलेटा। मेंडिबुलेटा, मेंडिबल्स कॉकरोच में थे, उसी से ये वर्ड बना है मेंडिबुलेटा। और चौथा जो रहेगा वो है पेंटोस्टोमिडा। पेंटोस्टोमिडा। फिफ्थ जो है वो है टार्डिग्रेडा। टार्डिग्रेडा। फाइनली एक और बचता है जो सिक्स्थ सब फाइलम है वो है ओनिकोफोरा। घबराएं नहीं आप, आप सोच रहे होंगे बड़े कॉम्प्लिकेटेड नाम बता दिए, अब हम क्या करेंगे, इनको कैसे याद करेंगे। मैं आपको बता देता हूँ कि पेंटोस्टोमिडा आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है, पेंटोस्टोमिडा याद रखने की ज़रूरत नहीं है, टार्डिग्रेडा याद रखने की ज़रूरत नहीं है, वो अलग बात है कि मैं आपको याद करा दूंगा। ओनिकोफोरा भी आपसे नहीं पूछा जाएगा, पर यह भी आपको याद हो जाएगा, कोई बड़ी बात नहीं है। सबसे पहले बात करते हैं हम ट्राइलोबाइटोमोर्फा। देखो बच्चों, ट्राई मतलब तीन, लोबाइटो मतलब लोब। तो इसमें जो मेंबर्स हैं वो उनकी जो बॉडी है was divided into three lobes. Was इसलिए बोला हूँ मैं कि इनमें आज की तारीख में एक भी जिंदा नहीं बचा हुआ है। तो पहला तो पॉइंट यही लिख लें फिर हम कि ऑल are एक्सटिंक्ट, एक भी नहीं बचा है। तो अब जब बचा ही नहीं है तो हमें इसको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, याद रखने की भी ज़रूरत नहीं है। बस इनके फॉसिल्स हमें मिले हैं, मैं आपको इसका एक फॉसिल भी दिखा देता हूँ। I have a photograph of this animal. तो ये देखो, ये इस तरह के दिखाई देते हैं, है ना। इसको थोड़ा सा ले लें इधर, ये देखिए आप, तो आपको दिख रहा होगा कि ये जो बॉडी है ये इस तरह से, ये हमारे पास तीन लोब बन गए, एक, दो और तीन। और ये बच्चों ये फॉसिल मिला हुआ है हमको, देखो कैसे स्टोन की तरह, पत्थर की तरह ये बन गया है ट्राइलोबाइटोमोर्फा। ये, ये जो एग्जाम्पल है ये ट्राई आर्थरस है। हम्म, मैं इसको हटा देता हूँ, आपने देख लिया तो इट इज़ इनफ, और अभी मुझे इसको यहाँ रखने की ज़रूरत नहीं है। So let's move it from here. Trilobitomorpha हो गया, बॉडी डिवाइडेड इनटू थ्री लोब्स, और एग्जाम्पल क्या हो गया, एग्जाम्पल हो गया ट्राई आर्थरस। एक याद रखना है, वो भी याद हो जाएगा। ट्राई आर्थरस याद करने में कोई बड़ी मुश्किल नहीं है, नाम से ही पता चल रहा है, ट्राई आर्थरस, तीन लोब है। तो हो गया। आ, मेरे ख्याल से ये आपसे यहाँ से क्वेश्चन नहीं आएगा, जनरल नॉलेज के लिए मैंने आपको थोड़ा बता दिया। ट्राइलोबाइटोमॉर्फा हमको याद तो रहना चाहिए बीइंग स्टूडेंट्स ऑफ बायोलॉजी, तो लेकिन एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन नहीं आएगा। जो एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे वो चेलिसेरेटा और मैंडिबुलेटा, मेन हमारा जो क्लासिफिकेशन बेस्ड होगा अभी वो चेलिसेरेटा और मैंडिबुलेटा पर ही रहेगा। तो इसके बारे में हम थोड़ी देर में बात करेंगे। मैं अभी चेलिसेरेटा क्योंकि इनको डिटेल में पढ़ना है तो मैं इनको एक तरफ छोड़ देता हूँ। पेंटोस्टोमिडा जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये आपको याद नहीं रखना है बच्चों, और टार्डिग्रेडा भी आपको नहीं याद रखना है, लेकिन फिर भी टार्डिग्रेडा बड़ा इंटरेस्टिंग है। मैं आपको थोड़ा सा बता देता हूँ कि इसमें जो एग्जाम्पल है उनको हम वाटर बेयर्स कहते हैं, we call them water bears. बड़े छोटे होते हैं, point five M M size से भी ये छोटे छोटे माइक्रोस्कोपिक एनिमल है, सब जगह मिलते हैं। टार्डिग्रेडा ही बड़े ही इंटरेस्टिंग एनिमल्स है बच्चों। दुनिया में कोई जगह पोलार जो हमारी आइस कैप्स है जहाँ पोलार रीजन है वहाँ से लेकर हिमालय में 6000 फीट की ऊंचाई तक ये एनिमल हमारे घरों में, हमारे जो हमारे जो गार्डन्स हैं उनमें जो मॉसेज उगती है उनकी, उनके नीचे जो पानी की एक पतली सी लेयर होती है, ये माइक्रोस्कोप एनिमल आपको वहाँ देखने को मिलेंगे, है ना। और इनकी खास बात बताऊँ आपको टार्डिग्रेड्स की, कईयों ने तो सुना भी होगा क्योंकि बड़े ही फेमस हैं ये टार्डिग्रेड्स, वाटर बेयर कहते हैं हम इनको। पानी में, पानी में मतलब इन द सेंस झीलों तालाबों में नहीं है ये, प्लांट्स पे और वहाँ मिल जाएंगे आपको tardigrades. These are considered as most resilient सबसे ज़्यादा जो है रेजिस्टेंट एनिमल है बच्चों ये। ऐसी जगहों पर भी ये ज़िंदा रह जाते हैं जहाँ कोई, इनकी खासियत जो है वो यही है बच्चों। मैं क्यों इनके बारे में आपको पढ़ाने जा रहा हूँ टार्डिग्रेड्स के बारे में, क्यों मैं आपको बता रहा हूँ कि जो एक्सट्रीम कंडीशन होती है बच्चों, चाहे वो एक्सट्रीम टेम्परेचर हो जाए, एक्सट्रीम टेम्परेचर में मैं आपको एग्जांपल दे दूं कि जो आपका एब्सोल्यूट ज़ीरो जो होता है ना, minus two seventy two degree centigrade, उसके आसपास भी ये ज़िंदा रह सकते हैं जहाँ कोई ज़िंदा नहीं रह सकता है। और हाई टेम्परेचर में ये 200 डिग्री पर भी, 100 डिग्री पर तो वाटर बॉयल हो जाता है। और कोई बैक, कुछ बैक्टीरिया हैं थर्मोफिलिक बैक्टीरिया जो 104-5 डिग्री पर सर्वाइव कर सकते हैं, उसके बाद दुनिया में कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म ऐसा नहीं है जो सर्वाइव कर सकता है। ये सर्वाइव कर सकते हैं टार्डिग्रेड्स। एट 200 डिग्री सेंटीग्रेड पर भी ये ज़िंदा रहते हैं। और जो एक्सट्रीम प्रेशर रहता है वो एक्सट्रीम प्रेशर चाहे हाई हो चाहे एक्सट्रीम प्रेशर लो हो, उस पर भी ये सर्वाइव कर जाते हैं। हाई और लो एक्सट्रीम प्रेशर पर भी ये सर्वाइव कर जाते हैं। और इसी वजह से ये एकमात्र ऐसे एनिमल हैं बच्चों जो आउटर स्पेस में भी जो है ज़िंदा रह सकते हैं। That is very interesting. Even outer एकमात्र एनिमल आज तक जो डिस्कवर हुआ है जो स्पेस में खुले में ज़िंदा रह जाए। जो इंसान जाता है स्पेस में, लेकिन वो तो अपने उस, उस एयरक्राफ्ट में अपने आप को अंदर बंद करके रखता है, वो तो कंडीशंस तो बिल्कुल अर्थ जैसी होती हैं वहाँ। तो आउटर स्पेस में खुले में अगर कोई एनिमल क्रीचर ज़िंदा रह सकता है तो वो भी बच्चों सिर्फ ये जो टार्डिग्रेड्स हैं यही ज़िंदा रह सकते हैं। और जब एटम बम या इस तरह का कोई बम्बार्डमेंट हो जाए और न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन हो जाए और जो रेडियो एक्टिव रेडिएशंस निकलती है, उन रेडियो एक्टिव रेडिएशंस में भी ये सर्वाइव कर सकता है बच्चों, वहाँ पर भी ये सर्वाइव कर जाएगा। एंड it is believed कि अगर कभी ऐसा कोई अर्थ पे इम्पैक्ट हुआ और उस इम्पैक्ट से कंप्लीट ग्लोबल मास एक्सटिंक्शन अगर हो जाए कि इस दुनिया पे कोई living complete global mass extinction, कि इस दुनिया पे कोई दूसरा जानवर जिंदा नहीं रहेगा, तो ऐसी कंडीशन में भी टार्डिग्रेड जो हैं will survive. पृथ्वी अगर ख़त्म हो जाए, यहाँ पे सारे लिविंग एनिमल्स मर जाएंगे, तब भी टार्डिग्रेड्स will survive, ये नहीं मरेंगे। तो आप सोच लीजिए कि ये इनके बारे में मैंने क्यों बताया। बड़े ही माइक्रोस्कोपिक एनिमल्स हैं, छोटे से हैं। क्या कहते हैं हम इनको, कॉमन नेम इनका क्या है बच्चों? कॉमन नेम मैंने बताया आपको कि commonly we call them water bears. Photo देखना है आपको तो I have a photograph of that. एक टार्डिग्रेड का मैंने आपके लिए निकाल के रखा हुआ है। ये बड़े ही जो हैं इस तरह से ये दिखाई देते हैं। इसको नीचे ले लें हम, ये देखिए, ये इस तरह के माइक्रोस्कोपी। अगेन ये जो फोटोग्राफ है ये electron micro scanning electron microscope से लिया गया फोटोग्राफ है, स्कैनिंग इलेक्ट्रॉन माइक्रोग्राफ है। तो इस तरह से ये दिखने में भी आपको थोड़ा सा कुछ बेयर जैसे इसकी जो है लुक दिखाई दे रहे हैं, टार्डिग्रेड्स, वाटर बेयर कहते हैं हम इनको, ठीक है। तो that's it. वापस आ जाते हैं इधर। हमारे पास कितने सब सब फाइल है बच्चों? छः सब फाइल है हमारे पास। ट्राइलोबाइटोमोर्फा, चेलिसिरेटा, मैंडिबुलेटा, पेंटोस्टोमिडा, टार्डिग्रेडा, ओनिकोफोरा। हाँ, ओनिकोफोरा में ऐसा कुछ आपको याद नहीं करना है, इसका एक ही एग्जाम्पल है जो याद रखना है, वो है पेरीपेटस। अब इसको क्यों याद करना है वो ध्यान से सुन लें आप। पेरीपेटस जो होता है, it is a connecting link between, it is a connecting link between Annelida and Arthropoda. Belong तो किससे करता है ये? आर्थ्रोपोडा से, पर इसके कुछ कैरेक्टरिस्टिक फीचर जो हैं वो एनिलिडा जैसे हैं। तो it is a connecting link between Annelida and Arthropoda. Correct, that's it बच्चों, इनफ। ये आपको याद रख लेना है पेरीपेटस के बारे में कि it is a connecting link between Annelida and Arthropoda. एक अपने पास नोटबुक लें, जो आपकी नोटबुक हो उसमें कहीं पर अलग से ये चीज़ें भी आप सारी लिखते रहें बच्चों, जो मैं आपको बताऊं। इससे पहले मैंने एनिलिडा में भी आपको एक कनेक्टिंग लिंक बताया है और ये अब मैंने आर्थ्रोपोडा में भी आपको एक कनेक्टिंग लिंक बता दिया है, पेरीपेटस। चलिए अब बचते हैं हमारे पास दो मेन इंपॉर्टेंट, चेलिसेरेटा और मैंडिबुलेटा। तो let's talk about Chelicerata. सबसे पहले ले लेते हैं हम Chelicerata, sub phylum, sorry, sub phylum Chelicerata. अब इसकी एक एक कैरेक्टरिस्टिक फीचर को आप ध्यान से सुनना। चेलिसेरेटा में जो बॉडी होगी बच्चों वो दो पार्ट में डिवाइडेड होगी। एक कल मैंने समझाया था आपको, सिफेलोथोरेक्स हो जाएगा और दूसरा एब्डोमन हो जाएगा। सिफेलोथोरेक्स और एब्डोमन हो जाएगा, करेक्ट। तो मैं एक बॉडी बना ही लेता हूँ इसकी, एक डायग्राम बना लेते हैं हम इसका। ये देखिए, ये तो हो गया सिफिलोथोरेक्स और ये हो जाएगा इसका एब्डोमन। ठीक, इसी तरह से याद रखना पड़ेगा आपको। Body is divided into two part, cephalothorax. Cephalothorax क्या होता है? जब हेड और थोरेक्स फ्यूज हो जाता है और एक बनेगा इसमें एब्डोमन। ठीक, दूसरा इंपॉर्टेंट पॉइंट ध्यान से सुनना, इनमें यहाँ पर आगे की ओर इस जगह पर इस तरह के कुछ पिंसर जैसे जो हैं चिमटी की तरह कुछ स्ट्रक्चर्स होंगे, सभी में होंगे ये, जिनको हम चेलीसेरी कहेंगे। We will call them chelicerae. So that is why the subphylum is given the name Chelicerata, क्योंकि इनमें सब में यहाँ पर चेलीसेरी होंगे। करेक्ट बच्चों? इनमें कॉकरोच की तरह मैंडिबल्स नहीं होंगे। हमारा दो फाइलम, दो सब फाइलम है, चेलीसेरेटा और मैंडिबुलेटा। तो फंडामेंटल डिफरेंस ही यही है। चेलीसेरेटा में चेलीसेरी होंगे, चिमटी की तरह होते हैं, और मैंडिबुलेटा में मैंडिबल्स होते हैं जो जॉस की तरह काम करेंगे। करेक्ट? और इसके ठीक पीछे यहाँ पे इनके पास एक और स्ट्रक्चर है जिसे हम पेडीपेल्प कहेंगे। तो ये पेडीपेल्प और चेलीसेरी इज दो यहाँ पर हमारे पास ये माउथ पार्ट हो जाएंगे इनके पास, पेडीपेल्प और चेलीसेरी। समझ गए आप? चेलीसेरेटा के दो कैरेक्टर, एक इनमें चेलीसेरी होगा, दूसरा पेडीपेल्प होगा। और याद रखना है, यहाँ लिख लेता हूँ मैं, ऊपर की तरफ लिख रहा हूँ कि एक तो इनमें एंटीना नहीं होगा और एक इनमें मैंडिबल्स नहीं होगा, क्योंकि एंटीना और मैंडिबल्स जो होंगे, हमारा अगला जो सब फाइलम है मैंडिबुलेटा, वो उसके कैरेक्टर है। तो ये आपको याद रखना है कि they do not have antenna, they do not have mandibles, but in in place of antenna and mandibles they have chelicerae and pedipalp. दूसरा इंपॉर्टेंट फीचर ध्यान से सुनना, they have four pairs of legs. हमेशा इनमें फोर पेयर्स ऑफ लेग्स होंगे, और ये जो फोर पेयर्स ऑफ लेग्स होंगे ये सिफिलोथोरेक्स में ही होंगे। इनके एब्डोमन में किसी तरह का कोई जो अपेंडेजेस होने चाहिए वो नहीं होंगे बच्चों। तो that is another characteristic feature, four pairs of four pairs of walking legs.
फोर, और कौन से पार्ट में है? इन सिफेलोथोरेक्स, न कि एब्डोमन में। एब्डोमन खाली पड़ा हुआ है, वहाँ किसी तरह का कोई स्ट्रक्चर नहीं है। तो ये फंडामेंटल कैरेक्टरिस्टिक हो गया हमारा चेलिसेरेटा। ये जनरल जनरल फीचर्स बता दिए मैंने आपको चेलिसेरेटा के। अब देखो हमारा ये जो सब फाइलम है चेलिसेरेटा, इस सब फाइलम चेलिसेरेटा को हम तीन क्लासेस में डिवाइड करेंगे। We will divide them into three classes, और उन क्लासेस के नाम हैं मीरोस्टोमेटा, मीरोस्टोमेटा, एरेक्निडा और पिक्नोगोनिडा। पिक्नोगोनिडा। आपकी हेल्प के लिए ऊपर आ जाएं हम, और यहाँ चेलिसेरेटा में क्योंकि आपको नोट्स भी बनाने होंगे तो किस तरह से बनाओगे नोट्स मैं बता देता हूँ आपको। चेलिसेरेटा में हमारे पास तीन क्लासेस होगी। पहली क्लास हो जाएगी मीरोस्टोमेटा, दूसरी एरेक्निडा और तीसरी पिक्नोगोनिडा। पिक्नोगोनिडा। अब इसमें मैं आपको बात बता रहा हूँ, पिक्नोगोनिडा याद रखने की ज़रूरत नहीं है, मीरोस्टोमेटा भी याद रखने की ज़रूरत नहीं है। चेलिसेरेटा की एक ही क्लास याद रखनी, ये तीनों क्लासेस है, मैं यहाँ लिख देता हूँ। These Chelicerata सब फाइलम था और ये हमारे पास यहाँ इसकी तीन क्लासेस है बच्चों। मीरोस्टोमेटा का नाम याद रखने की ज़रूरत नहीं है, एरेक्निडा का नाम आपको याद रखना है, पिक्नोगोनिडा भी आपको याद नहीं रखना है बच्चों। कम बैक टू मीरोस्टोमेटा में एक ही एनिमल है। ये मीरोस्टोमेटा नाम भले ही मत याद रखें आप, इसका एग्जाम्पल याद रखना पड़ेगा आपको, इंपॉर्टेंट है, बुक में भी दिया हुआ है तो इसको भूल नहीं सकते हम। और इसका एग्जाम्पल है लिम्यूलस। कल भी मैंने इसका नाम दो चार बार लिया है। इस लिम्यूलस को हम किंग क्रैब भी कहते हैं, या हम इसको हॉर्स शू क्रैब भी कहते हैं बच्चों। करेक्ट? बड़ा सिंपल सा दिखाई देता ही है, इस तरह का इसका स्ट्रक्चर है। हॉर्स शू आपको पता होगा कि ये जो घोड़े जो होते हैं, हम जब इनको पालते हैं तो इनके पाँव में नीचे एक लोहे की इस तरह की रिंग लगाते हैं, इस तरह की एक रिंग लगाते हैं, उसको कील से लगा देते हैं उसके पाँव के नीचे, दर्द वर्द नहीं होता उसको, इसको हॉर्स शू कहते हैं। और क्योंकि इसका शेप इससे मिलता जुलता है, that is why we call it horse shoe crab, हम इसको नाम देते हैं इस तरह से।
किंग क्रैब। पर ये अब बात अपने दिमाग में बिठा लेना कि ये ट्रू क्रैब नहीं है बच्चों, है ना, ये फॉल्स क्रैब है। ट्रू क्रैब आगे मैंडिबुलेटा में आएंगे। फिर ये देखो इसका बॉडी इस तरह का सिंपल सा इस तरह से बॉडी है। यहाँ पर ये कुछ इसका एब्डोमन हो जाएगा और इस एब्डोमन के पीछे की तरफ एक तीखा सा स्ट्रक्चर होता है, इसको टेल्सन कहते हैं। आपसे पूछा नहीं जाएगा। आइज जो होगी बच्चों सिंपल आइज होगी, तो दो पेयर इसमें सिंपल आइज के होते हैं। इस तरह का ये दिखाई देता है। और देखने के बाद मैं आपको बता देता हूँ कि मेरे पास इसका फोटोग्राफ भी है, तो वो भी मैं आपको दिखाई दूँ। फोटो लाइव ये रही है हमारे पास इसका एक फोटोग्राफ, ये देखिए। तो इस तरह से ये हमारे पास एक एनिमल हो गया, इसका नाम है लिमुलस किंग क्रैब। और इसमें बुक में भी एग्जाम्पल दे रखा है, क्वेश्चन क्या आएगा ये ध्यान रखना है कि ये एनिमल जो है, ये लिमुलस जो है, ये लिविंग फॉसिल है बच्चों, लिविंग फॉसिल है। ठीक, कल जो पॉइंट बताए थे मैंने आपको शायद याद होंगे, इसमें जो रेस्पिरेशन होगा वो बुक गिल्स से होते हैं। रेस्पिरेशन पानी में रहता ही है तो नॉर्मल गिल्स नहीं है, बुक गिल्स होंगे। और इसके पास जो एक्सक्रीशन होगा, ये तो हो गया रेस्पिरेशन, याद करके बताओ बच्चों एक्सक्रीशन किससे था? एक्सक्रीशन के लिए इसके पास कॉक्सल ग्लैंड्स थी। तो लिम्यूलस में रेस्पिरेशन बुक गिल से होता है और एक्सक्रीशन उसमें कॉक्सल ग्लैंड से होता है। That's it, इतना आपको ये, अ, लिम्यूलस के बारे में याद रखना पड़ेगा। अदरवाइज इसमें लेग्स कितनी होगी, तो वही फोर पेयर्स ऑफ लेग्स होगी। Why four pairs of legs? Because it belongs to Chelicerata. और चेलिसेरेटा का एक कैरेक्टरिस्टिक मैंने आपको बता ही दिया पहले ही कि they have got four pairs of walking legs. चले बच्चों आगे। अब जैसा कि मैंने आपको बताया एरेक्निडा आपको याद रखना है, पिक्नोगोनिडा आपको याद नहीं रखना है। तो न तो मैं इसका एग्जाम्पल बताऊंगा न हम उसको डिस्कस करेंगे। एरेक्निडा में हमारे पास तीन तरह के एनिमल्स आएंगे, तो वो सबसे पहले याद रख लें। एक इसमें आएगा आपके स्कॉर्पियन, इसी में आएगा। दूसरी जितनी भी स्पाइडर्स होती है वो भी सब एरेक्निडा में आती है। और तीसरे जितने भी टिक्स एंड माइट्स होते हैं, टिक्स एंड माइट्स, जो ये गाय और भैंस और डॉग्स के ऊपर भी आपने देखा होगा छोटे-छोटे ब्लड सकिंग एक्टोपैरासाइट्स नहीं होते हैं, और नॉर्मल अपने जो आम बोलचाल की भाषा है उसमें उनको हम चींचड़ियाँ कहते हैं बेटा, वो चिपक जाती है और उनका खून पीती है। कुत्तों के ऊपर भी होती है, गायों भैंसों के ऊपर भी होती है, इनको हम टिक्स एंड माइट्स कहते हैं। तो ये भी एरेक्निडा में आते हैं। स्कॉर्पियन और स्पाइडर्स भी इसमें आते हैं। तो स्कॉर्पियन तो आप जानते ही हो, पहला एग्जाम्पल हमारे पास स्कॉर्पियन हो गया। और स्कॉर्पियन का साइंटिफिक नेम बता देता हूँ मैं आपको, पेलेमनियस, सॉरी पेलेमनियस, ये उसका साइंटिफिक नेम स्कॉर्पियन का हो जाएगा। और स्पाइडर का जो साइंटिफिक नेम होगा वो आपको ध्यान रखना है, इसको हम एकीरेनिया कहते हैं। स्पाइडर को हम एकीरेनिया कहते हैं। ये स्पाइडर का साइंटिफिक नेम हो गया। ये हमारे घरों में जो रहने वाली हाउस स्पाइडर है वो उसको हम ये कहते हैं, हाँ, एकीरेनिया कहते हैं, उसका साइंटिफिक नेम है। अब बच्चों स्पाइडर में दो क्वेश्चन बनते हैं, दो तीन क्वेश्चन बनते हैं, वो आप ध्यान रख लें, बड़े ही इंपॉर्टेंट है, इसको लाइटली नहीं लेंगे। स्पाइडर पे सबसे पहला क्वेश्चन आएगा कि इसमें रेस्पिरेशन किससे होता है। तो स्पाइडर में जो रेस्पिरेशन होगा उसके लिए बुक लंग्स होते हैं। पहले कल बता चुका हूँ मैं, मैं रिवीजन दे रहा हूँ ये आपको। स्पाइडर में बुक लंग्स होंगे और रेस्पिरेशन के लिए, और एक्सक्रीशन जो होगा वो उसमें मेल्पिगियन ट्यूब्यूल से होगा, या फिर इनमें कई ऐसी भी होती है जिनमें कॉक्सल ग्लैंड्स भी हो सकती है, कॉक्सल ग्लैंड्स से भी हो सकती है। ये आपको दो पॉइंट बड़े ही इंपॉर्टेंट है स्पाइडर से। तीसरा क्वेश्चन पूछा जाएगा कि स्पाइडर में लेग्स कितनी होती है, तो लेग्स का आपको ये ध्यान रखना, ये पूछते, ये तो बहुत बार पूछा हुआ क्वेश्चन है, स्पाइडर में लेग्स कितनी होगी। तो लेग्स में यूँ है बच्चों की वो बड़े कंफ्यूज करते हैं। अभी मैंने आपको बता दिया कि उनके पास फोर पेयर्स ऑफ लेग्स होगी because spiders belong to Chelicerata, तो ये चार पेयर्स हो गए। तो क्वेश्चन जो आएगा उसमें चार पेयर भी ऑप्शन हो सकता है या एट लेग्स भी ऑप्शन हो सकता है, ये दोनों ही, इसलिए आप ध्यान रखें। ये क्वेश्चन वहाँ पे लेग्स से भी स्पाइडर के बारे में पूछा जाता है। मैंडिबल्स नहीं होंगे, एंटीना नहीं होगा, उसकी जगह इनके पास चेलिसेरी और पेडीपैल्प होंगे। Is that clear बच्चों? तो ये स्पाइडर पर तीन चार क्वेश्चन बनते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट जो बनता है वो एक तो बुक लंग्स का बनता है और दूसरा लेग्स का बनता है कि स्पाइडर में लेग्स कितनी होती। कोई सी भी स्पाइडर हो, स्पाइडर भले ही छोटी सी हो, लेकिन they have always four pairs of legs. Even scorpion जो होगा उसमें भी फोर पेयर्स ऑफ लेग्स हो जाएंगे, करेक्ट। स्कॉर्पियन को हम साइंटिफिकली किस नाम से जानते हैं? पैलेमनियस। और स्पाइडर पर ये तीन क्वेश्चन पर्टिकुलरली जो दो क्वेश्चंस हैं वो आपको ध्यान रखना है। चलें अब हम आगे बात करते हैं और लेट्स टॉक अबाउट, जैसा कि मैंने बता दिया पिक्नोगोनिडा को हम डिस्कस नहीं करने वाले हैं, छोड़ दो उसको। तो हमारे पास अगला जो सब फाइलम है अब वो है मैंडिबुलेटा, सब फाइलम मैंडिबुलेटा।
और नाम से ही पता चल जाएगा जो मैंडिबुलेटा में दो स्ट्रक्चर्स हो जाएंगे, एक इनमें मैंडिबल्स होगा, कॉकरोच इसी से बिलोंग करता है मैंडिबुलेटा से, तो आपको अब दिक्कत भी नहीं आनी चाहिए कि मैंडिबुलेटा में जो हो, एक तो मैंडिबल हो जाएंगे और मैंडिबल के अलावा उनके पास एंटीना हो जाएगा। इसके जनरल फीचर ले लेते हैं हम एक बार मैंडिबुलेटा के। बड़ा जो है ये हमारा ग्रुप है, ध्यान रखें इसमें। एक तो body divided into, body divided into head, thorax और एब्डोमन। तो आप बोलोगे कि ये कैरेक्टर तो आर्थ्रोपोडा का वैसे ही है। हाँ ठीक है, आर्थ्रोपोडा का ये कैरेक्टरिस्टिक है, लेकिन अभी आपने ध्यान दिया होगा कि चेलिसेरेटा में body divided into two part, cephalothorax और एब्डोमन। तो यहाँ पर क्या होगा, मैंडिबुलेटा में हेड, थोरेक्स और एब्डोमन सब सेपरेट होंगे, पर इसमें भी फिर एक्सेप्शन रहेगा, ध्यान रखना कि एक्सेप्शन जो है वो होगा क्रस्टेशिया का। क्रस्टेशिया के जो मेंबर्स होंगे उसमें सिफेलोथोरेक्स होगा, exception Crustacea, and they have got again cephalothorax. Correct बच्चों। Then second जो कैरेक्टरिस्टिक फीचर है वो है कि they have got mandibles, जो कि इनके बेसिकली जॉज होते हैं, और मैंडिबल्स के अलावा they have got antenna. और एंटीना जो होते हैं वो या तो कॉकरोच में तो वन पेयर ही था, लेकिन वन और टू पेयर्स हो सकते हैं एंटीना के। करेक्ट बच्चों। Then इनमें जो आईज होगी वो मोस्टली कंपाउंड आईज होगी, ये ध्यान रखना। स्पाइडर में और इनमें चेलिसेरेटा में जो आईज होती है, पहले भी मैंने आपको बताया ऊपर, जैसे हमने मीरोस्टोमेटा में देखी, इनके पास जो आईज होती है वो यूजुअली सिंपल आईज होती है। तो इवन स्पाइडर की जो आईज होगी वो भी सिंपल आईज होगी, कंपाउंड आईज नहीं होगी। Compound eyes is a characteristic feature of Mandibulata. Okay, excretion जो इनमें होगा वो कॉकरोच को याद करते हुए चलें आप, तो एक्सक्रीशन या तो इनमें मेल्पिगियन ट्यूब्यूल से हो जाएगा, मेल्पिगियन ट्यूब्यूल्स, या इसमें क्रस्टेशिया आएगा। और क्रस्टेशिया में मैंने आपको कल ही समझा दिया कि they have got antennary glands, जिनको हमने ग्रीन ग्लैंड भी कहा है, एंटीनरी ग्लैंड्स या ग्रीन ग्लैंड्स भी कहते हैं। ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट है बच्चों, मैं आपको बार बार बोल रहा हूँ कि आर्थ्रोपोडा में हम जैसे जो क्वेश्चन अगर डिफिकल्ट कभी बन गया तो वो यूजुअली या तो रेस्पिरेटरी सिस्टम से बनेगा या एक्सक्रीटरी सिस्टम से बनेगा। तो किस एनिमल में, किस एग्जाम्पल में किस तरह का एक्सक्रीटरी सिस्टम है, किस तरह का उसमें रेस्पिरेटरी सिस्टम है, उस पर आप, अ, स्पेशली ध्यान दें, अच्छे से इसको याद रखें। ओके, तो ये हो गए हमारे पास कुछ, अ, जनरल कैरेक्टर्स जो मैंडिबुलेटा के हैं। Body divided into head thorax abdomen, लेकिन क्रस्टेशिया इसका एक्सेप्शन हो जाएगा। कल मैंने प्रोन का एग्जाम्पल बताया ही था और प्रोन में मैंने आपको सिफिलोथोरेक्स बना के बताया। प्रोन एक्वेटिक आर्थ्रोपोड है ये, बिलोंग्स टू मैंडिबुलेटा, तो ये एक एक्सेप्शन हो जाएगा। फिर बाकी सिंपल है क्योंकि इट बिलोंग्स टू मैंडिबुलेटा, तो इनमें मैंडिबल्स होंगे और एंटीना होंगे। कॉकरोच आपको याद होगा, इसलिए इनमें आइज जो होगी वो कंपाउंड आइज होगी। एक्सक्रीशन इनमें मेल्पिगियन ट्यूब्यूल से हो जाएगा और एंटीनरी ग्लैंड से हो जाएगा। रेस्पिरेशन इनमें किससे होगा बच्चों? रेस्पिरेशन के आप लिए जानते हैं कि इनमें ट्रेकियल ट्यूब्स होगी, ट्रेकियल ट्यूब्स हो जाएगी, या फिर जो पानी में रहने वाले हैं क्रस्टेशिया है ना, उनमें गिल्स हो जाएंगे। किसमें? क्रस्टेशिया में। Okay, now come to the classes. इसको भी हमने अलग-अलग क्लासेस में डिवाइड किया है, तो फिर से वापस आ जाते हैं उस पर। ये हमारा हो गया सब फाइलम, सब फाइलम मैंडिबुलेटा, और इस सब फाइलम मैंडिबुलेटा में हमारे पास सब आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है और बहुत ज़्यादा आप परेशान भी नहीं हो, जितने मैं बताऊंगा वही आपको याद रखने हैं। We have divided into six classes Mandibulata को। एक क्लास हो जाएगी जिसको मैं इतनी देर से नाम लिए जा रहा हूँ, क्रस्टेशिया। और कौन आते हैं बच्चों इसमें? इसमें एक्वेटिक आर्थ्रोपोड्स हैं, ये एक्वेटिक आर्थ्रोपोड्स। दूसरा हो जाएगा बेटा डिप्लोपोडा, दूसरी क्लास जो होगी वो डिप्लोपोडा। डिप्लोपोडा में आपके सारे के सारे मिलीपीड्स आएंगे, जितने भी मिलीपीड्स होते हैं वो डिप्लोपोडा में आ जाएंगे। तीसरी जो है वो चिलोपोडा हो जाएगी, और चिलोपोडा में आपका सेंटीपीड इसमें आ जाएगा, जितने भी सेंटीपीड्स होते हैं वो सारे इसमें आएंगे। और फोर्थ इंसेक्टा, ये आपके पूरे आप समझ लीजिए कि जो हमारा लिविंग जितना भी प्लांट किंगडम हो या Animal Kingdom हो, सबसे बड़ी क्लास अगर कोई है तो वो इंसेक्टा है। इसमें सारे इंसेक्ट्स आएंगे इंक्लूडिंग कॉकरोच। पांचवा आपके इसमें पोरोपोडा है, इसको याद नहीं रखना है, न इसका एग्जाम्पल याद रखना है, तो इसको भूल जाएं आप। और पोरोपोडा के अलावा इसमें एक और है सिम्फाइला, इसको भी आपको याद रखने की ज़रूरत नहीं है बच्चों। तो न तो मैं इनके एग्जाम्पल बताऊंगा न कुछ बताऊंगा। इंसेक्टा का तो मैंने आपको इंसेक्ट के तो खूब सारे एग्जाम्पल्स हम डिस्कस करेंगे, आप जितने भी जानते हो वो सब बात करेंगे। सबसे पहले ले लें हम क्रस्टेशिया, कुछ खास बात नहीं है बच्चों। हाँ, पहला यहाँ पे ले लेते हैं हम क्रस्टेशिया, जो आपको याद रखना है, एक्वेटिक आर्थ्रोपोड्स हैं ये, एक्वेटिक आर्थ्रोपोड्स है। सिफेलोथोरेक्स होता है, बार बार मैं आपको क्या बताऊं, याद रख लें, इनकी बॉडी में दो ही डिवीजन होंगे, हेड और, अम, सॉरी सिफेलोथोरेक्स और एब्डोमन। हेड और थोरेक्स दोनों फ्यूज हो जाएंगे और ये हो जाएगा, क्योंकि ये पानी में रहते हैं तो they have got gills for respiration. और एक इनका एक्सक्रीशन पे क्रस्टेशिया का ध्यान रखना है आपको कि इनके पास एंटीना के वहाँ एक ग्लैंड होती है जिसे एंटीनरी ग्लैंड कहते हैं या जिसे हम ग्रीन ग्लैंड कहते हैं। And this green gland is responsible for excretion. Correct बच्चों? एग्जाम्पल कौन हो जाएगा क्रस्टेशिया का? तो जो एग्जाम्पल हो जाएंगे क्रस्टेशिया के वो हो जाएंगे एक तो आपका प्रॉन, झींगा जिसको कहते हो आप, और इसका साइंटिफिक नेम है पेलीमोन। जो हमारा स्कॉर्पियन था वो पेलेमनियस था और ये रहेगा पेलीमोन। प्राण, प्रॉन के अलावा इसमें जितने भी क्रेब्स हैं वो भी सब इसी में आएंगे, क्रेब्स जितने भी होते हैं। और साइंटिफिक नेम उसका कार्सिनस होता है, कार्सिनस। और एक आपको सिलेंट्रेटा के समय मैंने आपको बताया था, हर्मिट क्रैब भी बताया था मैंने आपको, हर्मिट क्रैब साधु केकड़ा जिसको कहते हैं, सिम्बायोटिक रिलेशनशिप, उसका रिलेशनशिप था, अम, किसके साथ था? एडेम्सिया के साथ। हर्मिट क्रैब, इसका साइंटिफिक नेम है यूपेगुरस, यूपेगुरस। इसके अलावा इसमें आपको एक एग्जांपल और याद रखना है और वो हो जाएगा साइक्लोप्स। पहले आ चुका है साइक्लोप्स, याद करिए आप, ये ड्रेकनकुलस का वेक्टर है, ये ड्रेकनकुलस का वेक्टर था। जब मैंने एस्केलमिन्थीस पढ़ाया तो उस समय साइक्लोप्स का भी नाम लिया था। तो ये हो जाएगा, आ, बस it is enough, इतने एग्जाम्पल हमारे लिए काफ़ी हैं क्रस्टेशिया के। क्रस्टेशिया के बाद में हमारे पास अगली क्लास है डिप्लोपोडा। अभी मैंने आपको बताया डिप्लोपोडा, इसमें जो एनिमल्स होंगे बच्चों ध्यान से सुनना, इस तरह के लंबे लंबे एनिमल्स होंगे और बॉडी डिवाइडेड इनटू सेगमेंट, और हर सेगमेंट में दो दो पेयर्स होंगे लेग्स के। तो जब हम इनको देखते हैं तो हमें लगता है इनके ऊपर बहुत सारे लेग्स हैं एंड इतने हज़ारों की संख्या में लगते हैं, होते नहीं हैं हज़ारों की संख्या में, पर क्योंकि हमें इतने ज़्यादा उनके यहाँ आगे इनका वो हो जाएगा, छोटे से दो एंटीना हो जाएंगे, मैंडिबल्स हो जाएंगे और ये इस तरह का स्ट्रक्चर होगा। हर सेगमेंट में इनके पास टू पेयर्स ऑफ लेग्स, तो पहला तो यही लिख देते हैं two pairs of legs, two pairs of legs in each segment, in each segment. तो ये ध्यान रख लेना है आपको, ओके। और आप पहचान गए होंगे बच्चों, ये आपके मिलीपीड जो हैं स्कूल वगैरह में, गार्डन वगैरह में, जब अभी बारिश जब होगी उसमें ये बहुत सारे आ जाएँगे। I have a photograph of that, तो मैं आपको दिखाई देता हूँ। ये देखिए बच्चों, ये हमारे पास, ये, ये हमारे पास मिलीपीड्स है बच्चों, ठीक है। तो आप देख के आप एकदम से पहचान गए होंगे कि हाँ ये तो हमारे स्कूल में और ग्राउंड में बारिश में बहुत सारे निकलते हैं, है ना, थाउजेंड्स ऑफ ये वहाँ निकलते हैं। इनसे बहुत गंदी सी एक स्मेल भी आती है, कभी इनको हाथ में पकड़ लेना आप, टच कर लो और फिर आप स्मेल करोगे तो आपको एक स्म-, बड़ी गंदी सी स्मेल आएगी। तो they have got stink glands, they have got stink glands, जो बेसिकली फिरोमोन रिलीज़ करती है और वो इनके प्रोटेक्शन के लिए ही है, ताकि कोई प्रीडेटर इनको खाए नहीं। इतनी गंदी बदबू होगी तो कौन खाएगा इनको। They have sting glands, बारिश में निकलते हैं। तो ये बच्चों सारे के सारे हर्बीवोरस होते हैं, है ना, घास वगैरह खाते हैं। जब घास उगेगी उसी समय ये भी बाहर आएँगे, तो डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप इनको हाथ में ले सकते हैं, ये आपको बाइट नहीं करेंगे। ये इनके कुछ फीचर्स हैं। एग्जाम्पल बता देता हूँ मैं, जुलूस, ये साइंटिफिक नेम है इसका, जुलूस। किसका साइंटिफिक नेम है? मिलीपीड का। मिलीपीड क्यों कहा इसे? Because खूब सारे इनमें लेग्स, ये यहाँ अगर आप ध्यान से देखो तो देखो ये यहाँ पे खूब सारे लेग्स दिखाई दे रहे हैं, बारीक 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 बारीक, तो ऐसा लगता है कि, अ, मिलियंस ऑफ लेग्स होंगे, and that is why we call them millipedes. चले बच्चों, ये हमारे पास डिप्लोपोडा हो गया। डिप्लोपोडा के बाद अगला जो हमारे पास ग्रुप था वो चिलोपोडा था। चिलोपोडा ये बड़ा डरावना ही हम जानते हैं, इसमें सारे के सारे सेंटीपीड्स आते हैं, और जो सेंटीपीड्स होते हैं उन सेंटीपीड्स का साइंटिफिक नेम है बेटा स्कोलोपेंड्रा। स्कोलोपेंड्रा ये साइंटिफिक नेम है उसका, सेंटीपीड्स का। सेंटीपीड्स भी आपने देखे होंगे कई बार, आ, हमारे बाथरूम वगैरह में भी कहीं इधर उधर देखने को मिल जाते हैं, स्कूल वगैरह में। मिली जो है सेंटीपीड्स, इनके, इनके पर सेगमेंट एक ही लेग होता है। मैं दिखा देता हूँ, फोटो ही ले लेते हैं हम उसका। इनके हर सेगमेंट में एक पेयर लेग होंगे। ये रहा है ना, ये बहुत अच्छे से आप इसको तो जानते ही होंगे, देखा होगा। अरे हाँ सर, ये पहचान लिया हमने। कन खजूरा कहते हैं हम इसको, या हम इसको कन बिच्छू भी कहते हैं। तो इसमें नंबर ऑफ लेग्स थोड़ी कम है, खूब सारे तो हैं लेकिन हर सेगमेंट में दो दो नहीं है, पास पास नहीं है, तो इसलिए ये इसमें सेंट, इसमें और इसमें ये फ़र्क रहेगा कि they have got one pair of leg in each segment.
करेक्ट बच्चों? Then इसमें आपको ये ध्यान रखना है कि इनका ये जो आगे वाला हिस्सा होता है यहाँ पे इस जगह पर पॉइजनस क्लोज होते हैं, तो ये कभी-कभार हो सकता है आपको काट ले, पॉइजनस क्लोज होते हैं यहाँ पर इसमें, वो हमें ध्यान रखना है ये। और ये कार्निवोरस है, ये कार्निवोरस है, और जो हमारे मिलीपीड्स थे वो सारे के सारे हर्बीवोरस है, तो उनमें स्टिंग ग्लैंड होती है, इनमें पॉइजनस क्लोज होते हैं। वो हर्बीवोरस हैं, ये कार्निवोरस है। उनके हर सेगमेंट में टू पेयर्स ऑफ लेग्स होते हैं, इनके हर सेगमेंट में वन पेयर ऑफ लेग्स होंगे। बस इतना डिफरेंस हमारे लिए काफ़ी है। और अब आ जाते हैं हम हमारी जो फोर्थ क्लास है, that is Insecta. Insecta cockroach Insecta से बिलोंग करता है, इसलिए आपको कोई खास परेशानी इंसेक्टा से होगी नहीं। Body divided into head, thorax और एब्डोमन। थोरेक्स में हमेशा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, याद रखना है, three pairs of walking legs, three pairs of walking legs in thorax. तो भूलना ही नहीं है ये पॉइंट, अच्छे से याद रखना है। लेग्स से दो ही जगह क्वेश्चन पूछेंगे, या तो इंसेक्ट में पूछेंगे या स्पाइडर में पूछेंगे। स्पाइडर में फोर पेयर्स होंगी लेग्स के, आठ लेग्स होगी। और जितने भी इंसेक्ट्स हैं अब दुनिया में, मोस्ट ऑफ the arthropod जो हैं बच्चों, वो सारे इंसेक्टा से ही बिलोंग करते हैं। तो they have got, ये बहुत अच्छे से इसको अपने दिमाग में फिट करके रख लें, that they have three pairs of walking legs. Cockroach याद रखें कि आप, कॉकरोच बिलोंग्स टू इंसेक्टा, तो इन कॉकरोच के कैरेक्टर जो हैं वो यहाँ पर आ जाएंगे। बस इतना इनफ है हमारे लिए, इंसेक्टा से यही आपको याद रखना, बाकी कॉकरोच आप पूरा पढ़ चुके हैं। रेस्पिरेशन के लिए they have got, respiration के लिए they have got, uh, tracheal system, और एक्सक्रीशन के लिए they have got Malpighian tubules, Malpighian tubules. Okay, let's talk about their examples. कुछ एग्जाम्पल्स ले लेते हैं हम। पहला एग्जाम्पल मैं ले रहा हूँ बच्चों, लेपिस्मा। इसको हम सिल्वर फिश कहते हैं बेटा। अब ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है which one of the following is not a fish. ये इस तरह के क्वेश्चन डेफिनेटली आते हैं। मैं भी आपको बता ही देता हूँ कि देखो, आ, एक आपको ध्यान रखना है सिल्वर फिश, ये यही हमारे पास आ गई है ना। सिल्वर फिश बेसिकली क्या है, आर्थ्रोपोडा में आती है, और क्या चीज़ है वो, तो वो आपको ध्यान रखना है कि वो एक तरह का इंसेक्ट है। सिल्वर फिश के अलावा जो एग्जाम में क्वेश्चन आता है वो क्रे फिश का आता है। क्रे फिश ये लॉबस्टर जैसे दिखते हैं बच्चों, क्रस्टेशिया में आते हैं, क्रस्टेशिया में आते हैं, लॉबस्टर जैसे दिखाई देंगे। तो ये भी आपको ध्यान रखना है, आर्थ्रोपोड, आर्थ्रोपोडा ही है और खाली नाम से ही हमने इसको फिश बोल दिया, otherwise it is not a fish. Crayfish, ये आपको याद रखना है। फिर आर्थ्रोपोडा के बाद मोलस्का में अपन जाएंगे तो मोलस्का में ऑक्टोपस आता है, उसको हम डेविल फिश कहते हैं ऑक्टोपस को। तो ये भी आपको ध्यान रखना है कि जो ऑक्टोपस डेविल फिश है it belongs to Mollusca और it is also not a fish. Devil fish का ये, ये नंबर भी डाल देते हैं, ये पहला, दूसरा, तीसरा। फिर इसके बाद मोलस्का में ही मैं आपको पढ़ाऊँगा एक कटल फिश आएगी, तो कटल फिश भी मोलस्का में ही है, वो भी फिश नहीं है। मोलस्का के बाद जैसे ही हम इकाइनोडर्मेटा में जाएंगे तो इकाइनोडर्मेटा में आपके स्टार फिश आएगी, तो वो भी आपको ध्यान रखना है कि star fish belongs to Echinodermata और ऐसे में वो भी ट्रू फिश नहीं है। तो ये आपसे पाँच छः पॉइंट एक, एक हम पहले पढ़ चुके हैं, जैसे जेली फिशेस जो थी, तो जेली फिश जो होती है वो भी सिलेंट्रेटा से बिलोंग करती है बच्चों, वो भी फिश नहीं है। ये क्वेश्चन तो बनता ही बनता है कई बार कि which of the following is not a fish, तो ये silver fish, crayfish, devil fish, cuttle fish, star fish, jelly fish, मैंने समझा दिया कि ये कौन-कौन से ग्रुप से बिलोंग करते हैं। ये आप अपने नोटबुक में एक लिस्ट बना के रखें। इसके अलावा बच्चे जहाँ गलती करते हैं वहाँ मैं बता देता हूँ कि एक जिसको हम वेल मछली हिंदी में बोल देते हैं, वेल जो है बच्चों वो भी फिश नहीं है, वो भी मैमल है, ठीक है, पानी में रहती है, अलग बात हो गई, लेकिन वो भी जो है फिश नहीं है, it is mammal, ठीक है बच्चों। एक डॉल्फिन जो होगी वो भी हमारी मैमल है, वो भी फिश नहीं है। तो ये कुछ पॉइंट्स हैं बच्चों, आपको याद रखना है। एनीवे कम बैक टू, हम पढ़ रहे थे एग्जाम्पल्स ऑफ इंसेक्टा। पहला एग्जाम्पल मैंने लिया है लेपिस्मा, सिल्वर फिश कहते हैं, फिश जैसे इसकी अपीयरेंस होती है, फोटो है मैं दिखा देता हूँ आपको। हमारे घर में भी ये देखने को मिलती है, आपने कभी देखा होगा इसको, हमारी बुक्स में इधर उधर ये मिल जाती है। कहाँ है हमारे पास इसका फोटोग्राफ? सिल्वर फिश का नहीं है तो छोड़ो, कोई बात नहीं, नहीं है, it's okay. तो बच्चों ये मैं आपको फिर कभी बता दूंगा सिल्वर फिश का फोटोग्राफ। चलिए अब सेकंड एग्जांपल जो मैं ले रहा हूँ वो मैं ले रहा हूँ पेडिकुलस।
पेडिकुलस। ये बच्चों हमारी जो है लाउस जो होती है, हेड लाउस, जू जिसको हम बोलते हैं, ये वो है बच्चों, ठीक है। तो ठीक है, ये एक एग्जांपल बहुत फेमस है, हम जानते हैं इसको, तो कोई दिक्कत नहीं रहेगी। एक हम एग्जांपल ले रहे हैं यहाँ पर, हाँ सॉरी पेडिकुलस हो गया। लेट्स टॉक अबाउट हमारे घर में जो रहने वाली हाउस फ्लाई है उसके बारे में बात कर लेते हैं। मस्का डोमेस्टिका, मस्का डोमेस्टिका ये हमारे घरों में रहने वाली हाउस फ्लाई है। बच्चों इसके माउथ पार्ट्स कैसे होते हैं, कल बताया था मैंने आपको। इसके माउथ पार्ट्स स्पॉन्जिंग टाइप के माउथ पार्ट्स हैं, स्पॉन्जिंग टाइप के। तो ये एक, एक और एग्जाम्पल हो गया। इसके अलावा एक एग्जाम्पल और दे रहा हूँ मैं आपको, याद रखना है, भूलना नहीं है। जिनोप्सिला, जिनोप्सिला बच्चों इसको रेट फ्लिया कहते हैं। ये रेट के ऊपर जो चूहे होते हैं उनके ऊपर एक्टोपैरासाइट है, उनके ऊपर चिपकी रहती है और उनका खून पीती है। अब इम्पोर्टेंट इसलिए है बच्चों कि it is a vector of, it is a vector of bubonic plague. Plague नाम की एक बीमारी होती है, हैं, उस बड़ी एपिडेमिक डिजीज़ है, पहले इंडिया में हो चुकी है अभी कुछ सालों पहले, सूरत में भयंकर रूप से प्लेग फैला था और पहले तो काफ़ी फैलता रहता है। तो ये कोई कहता है कि चूहों से फैलती, बेसिकली चूहों से नहीं फैलती है बीमारी, चूहों के ऊपर ये एक, एक फ्लाई है, ये जीनोप्सिला कहते हैं हम, और ये उसको, अच्छा डिजीज़ जो है वो बैक्टीरियल डिजीज़ है बच्चों, it is caused by a bacteria, लेकिन वो बैक्टीरिया इस जीनोप्सिला के ऊपर रहता है और जीनोप्सिला रेड के ऊपर रहता है। तो ये आपको यहाँ ध्यान रखना है। बैक्टीरिया का नाम भी मैं आपको बता ही देता हूँ। जो बैक्टीरिया है उसका नाम है यर्सिनिया पेस्टिस, यर्सिनिया पेस्टिस। तो ये एक अपना जो है इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है बच्चों, ये तो हाँ, जो वेक्टर हो जाएगा उसका, ये तो ये वेक्टर हो गई basically, vector of the disease. हाँ, क्या डिजीज़ है? बुबोनिक प्लेग कहते हैं हम इसको। बैक्टीरिया जिससे ये बीमारी होती है वो यर्सिनिया पेस्टिस से होती है। चले एक और एग्जांपल हम ले लेते हैं, ड्रोसोफिला। खूब एग्जांपल है, ख़त्म ही नहीं, हम एक महीने तक भी पढ़े ना तब भी एग्जाम्पल ख़त्म नहीं होंगे, तो हम इतने एग्जाम्पल तो डिस्कस नहीं करेंगे। ड्रोसोफिला बहुत काम आता है, ये इसको हम फ्रूट फ्लाई कहते हैं। तो ये आपको जो बॉटनी में भी आपको काफ़ी पढ़ने को मिलेगा। जेनेटिक्स के जितने भी एक्सपेरिमेंट हैं वो हमने मोस्टली इसी पर किए हैं। ये कुछ एग्जाम्पल जो हैं ये आपको याद रखनी ही है बच्चों। इसके अलावा मैं और आपको बता रहा हूँ, कुछ इकोनॉमिकली इम्पोर्टेंट इंसेक्ट्स की बात करें तो वो और ले लेते हैं हम। इकोनॉमिकली important insects. ये जो अब मैं एग्जांपल बता रहा हूँ इनमें तो नींद में भी होना आप तो आपको ये एग्जाम्पल याद होने चाहिए। इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट इंसेक्ट्स में सबसे पहले मैं ले रहा हूँ आपकी हनी बीज। तो हनी बीज को हम कहते हैं, उनकी जो है वो एपिस जो है उस तरह की उनकी जीनस रहेगा, वो एपिस रहेगा। और हमारे इंडिया में चार स्पीशीज़ हनी बी की बड़ी फेमस है। एक है एपिस मेलीफेरा, एपिस मेलीफेरा, ये बेसिकली यूरोपियन हनी बी है, मिलती है हमारे यहाँ पे भी। दूसरी जो है वो एपिस इंडिका है, ये इंडिया की सबसे कॉमन है। और जो एपिकल्चर जो लोग करते हैं, जो हनी बी को, को रियरिंग करते हैं और उनसे हनी वगैरह कलेक्ट करते हैं, इस, इस प्रोसेस को हम एपीकल्चर कहते हैं बच्चों। तो एपीकल्चर में जिस स्पीशीज़ को हम काम में लेते हैं वो एपिस इंडिका है। लिख लें आप यहाँ, this species used in apiculture. और ध्यान रखें, what is apiculture? Rearing of honey bees जो है उसको हम एपीकल्चर कहते हैं। इनका पालन करना यानी मधुमक्खी पालन जिसको हम बोलें, तो उसमें इस स्पीशीज़ को ही हम काम में लेते हैं, एपिस इंडिका। इसके अलावा एक और स्पीशीज़ इंडिया में है एपिस डोरसेटा। ये जो बड़े-बड़े भंवर होते हैं ना बच्चों, जो कहीं आप घूमने जाएं और पहाड़ों पर आपको बड़े-बड़े छत्ते देखने को मिलते हैं, इनसे शहद बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में निकलता है। बट अनफॉर्चुनेटली ये बड़ी एग्रेसिव टाइप की वैरायटी है, तो हम इसको क्या है कि पाल नहीं सकते हैं, इसको एपीकल्चर में यूज़ नहीं कर सकते हैं। अदरवाइज सबसे ज़्यादा जो है हनी इसी से मिलता है। ये, ये जाइंट हनी भी है, है ना, can not be. बस ये आप तो जंगल में जो आदिवासी जो होते हैं वो वहाँ से कलेक्ट करके लाते हैं, पर इसको हम पाल नहीं सकते हैं, ठीक है बच्चों। एक और स्पीशीज़ हमारे पास है हनी बी की, एपिस फ्लोरिया, छोटी सी होती है ये, लिटिल हनी बी कहते हैं हम इसको। तो इस तरह से ये चार हमारे पास स्पीशीज़ जो है वो हनी बी की हो गई। इसके अलावा जो एक और एग्जांपल इकोनॉमिकली इम्पोर्टेंट इंसेक्ट में आपको लेना है वो है बॉम्बिक्स मोराई। नाम से पता चल गया होगा आपको, बॉम्बिक्स मोराई, ये हमारा सिल्क वर्म है बच्चों, ये सिल्क वर्म है, इसको हम सिल्क मॉथ भी कहते हैं, सिल्क वर्म या सिल्क मॉथ भी कहते हैं। ठीक बच्चों, आपको पता ही होगा इसका जो ककून होता है वो ये अपने चारों ओर एक ककून बनाती है, उस ककून एक फाइबर से बनाती है, उसमें फाइब्रोइन प्रोटीन होती है। सिल्क में प्रोटीन कौन सी होती है ये आपको ध्यान रखना है। सिल्क में फाइब्रोइन प्रोटीन होती है। कौन सी स्टेज से हमको सिल्क मिलता है, तो वो ककून जो होता है वहीं से हमें silk is obtained from cocoon, silk is obtained from cocoon, है ना। तो ये आपको बॉम्बेक्स मोराई, ये मोरे मोराई क्यों पड़ा आपको ये भी ध्यान रखना है कि ये क्या खाती है। तो ये शहतूत की जो लीव्स होती है, मलबेरी ट्री की जो लीव्स होती है, और उस मलबेरी ट्री ट्री का नाम है, साइंटिफिक नेम है मोरस एल्बा। तो मोरस नाम शहतूत का होता है, और क्योंकि ये शहतूत पर रहती है तो हमने इसकी स्पीशीज़ को नाम दिया बॉम्बिक्स मोराई। लिख लेते हैं हम, आपको ध्यान रहेगा, आपके काम भी आएगा, बॉम्बिक्स मोराई। ठीक है, feed upon, feed upon leaves of mulberry tree, mulberry tree. और मलबेरी ट्री का साइंटिफिक नेम क्या बताया मैंने, मोरस एल्बा, मोरस एल्बा। ठीक है बच्चों, मैं क्या पढ़ा रहा हूँ आपको, मैं इंसेक्टा के एग्जाम्पल पढ़ा रहा हूँ, और अभी जो मैं इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट इंसेक्ट है उनकी बात कर रहा हूँ। तीन इकोनॉमिकली इंपॉर्टेंट इंसेक्ट्स आपको याद रखना है। पहला हनीबीज, दूसरा बॉम्बिक्स मोराई, और तीसरा मैं ले रहा हूँ बच्चों लेसीफर, लेसीफर लक्का, ये इसको लेसीफर लक्का। बच्चों ये हमारा लेक इंसेक्ट है। लेक आप समझते होंगे, आ, देखा भी होगा कई बार आपने, ये जो हमारे कई बार एनवलप्स आते हैं उनके ऊपर एक सीलिंग वैक्स रेड कलर का एक मटेरियल होता है, वो सीलिंग वैक्स जिससे हम सील लगा देते हैं किसी भी चीज़ पर, वो जो मटेरियल है बच्चों वो बेसिकली लेक होता है, उसको हम लाख कहते हैं हिंदी में और इंग्लिश में हम उसको लेक बोलते हैं। ये जो ले, लेसीफर लक्का नाम का एक इंसेक्ट है, ये मेरे पास इसकी इमेज है तो मैं आपको उसकी इमेज बता देता हूँ। ये देखिए, ये रहा हमारे पास, देयर वी हैव, ये देखिए। तो ये क्या है बच्चों, इस तरह का तो ये इंसेक्ट है, है ना, और ये इसके पास ये पेड़ों पर रहता है, और ये आप देख सकते हो कि पेड़ों पर इसने लेक बना रखा है, ये, ये प्रोड्यूस करता है। ये एक्चुअली इसका घर है, ये इनके अंदर बना रहता है फिर बाद में। तो हम क्या है पेड़ों से इसको खुरच खुरच कर इसको कलेक्ट कर लेते हैं लेक को, और उसको गर्म पानी में डालते हैं, तो गर्म पानी में ये मेल्ट हो जाता है। तो खुरचते समय लकड़ी या अगर कोई इम्प्योरिटी आई है तो वो इम्प्योरिटी उस समय सेपरेट हो जाती है और हम उस लेक को प्यूरीफाई करके वहाँ से कलेक्ट कर लेते हैं। तो ये जो लेक आपके कहाँ कहाँ काम आता है, एक तो मैंने आपको बता दिया कि जो सीलिंग वैक्स होता है वो है, प्लस आप में से कई जानते भी होंगे कि इससे बैंगल्स भी बनाई जाती है।
चूड़ियाँ जो है वो भी इससे बनाई जाती है लैक से। और अदरवाइज़ एक और इसकी हिस्टोरिक मतलब हमारी पुरानी भी इम्पोर्टेंस है, मैं आपको बताऊँ, आपने कभी अभी महाभारत देखी होगी, लॉकडाउन में भी देखा होगा कि पांडवों को जलाने के लिए दुर्योधन ने एक लाक्षागृह बनाया था। तो वो लाक्षा में जो लाक्षा वर्ड है वो लाख से बना हुआ ये क्या है कि बच्चों गर्म जैसे इसको करते हैं मेल्ट हो जाता है और थोड़ा और इसको फायर से अगर आप इसको जला दो तो बड़ी आसानी से तेज़ी से जलने लगता है ये लाख जो होता है। तो दुर्योधन ने उनके लिए, उनको जलाने के लिए जो घर बनाया था जिसको नाम दिया था लाक्षागृह, वो बेसिकली पूरा लाख से बनाया गया था घर। तो वो भी एक हिस्टोरिक इसकी इंपॉर्टेंस है। लेसिफर लक्का, तो इस तरह से हमारे पास तीन इकोनॉमिकली इम्पोर्टेंट इंसेक्ट्स को याद रखना है आपको। एक हो गया लेसिफर लक्का, लाख बनता है इससे। एक बॉम्बिक्स मोरई हो गया, जो कि मैंने आपको बता दिया कि बॉम्बिक्स मोरई जो है वो हमारा सिल्क मोथ है, ध्यान रखें आप, it is silk moth. कहाँ गया बॉम्बिक्स मोरई, ये रहा। सिल्क वर्म भी कहते हैं हम इसको या सिल्क मोथ भी कहते हैं। और पहला मैंने आपको हनी बी का बताई दिया, एपिस उसका जीनस है और इंडिया में उसकी चार स्पीशीज़ जो है वो आपको ध्यान रखनी। एक एपिस मेलीफेरा है, एपिस इंडिका है, डोरसेटा है और फ्लोरिया है। चले बच्चों आगे, and then let's talk about एक और हमें ध्यान रखना है। अब जो मैं इसमें ग्रुप ले रहा हूँ वो है वेक्टर्स, जो इंसेक्ट वेक्टर्स हैं, vectors of diseases, vectors of diseases. तो इसमें आपको तीनों मॉस्किटो लेने हैं। मॉस्किटो की हमारे पास तीन स्पीशीज़ है। पहली हो जाएगी आपकी एनोफिलीज, ये इंसेक्ट वेक्टर्स में आ रहे हैं। एनोफिलीज बच्चों किसका वेक्टर है, तो आपको ध्यान रखना ये प्लाज्मोडियम का वेक्टर है। फीमेल एनो होगी सब भी फीमेल, आगे लगा देता हूँ मैं, फीमेल एनोफिलीज प्लाज्मोडियम जिससे मलेरिया होता है, ठीक। दूसरा हमारे पास जो रहेगा वो क्यूलेक्स रहेगा, फिर इसके आगे फीमेल लगा देता हूँ। फीमेल क्यूलेक्स जो है वो अभी मैंने आपको बताया है, पिछले जब हमने एस्केलमेंथिस पढ़ा है तो उसमें मैंने आपको बताया कि जो वुचेरेरिया बैंक्रॉफ्टाई है, filarial worm, Wuchereria bancrofti filarial worm, जिससे क्या होता है, एलिफेंटियासिस होता है, तो उसका जो वेक्टर है वो फीमेल क्यूलेक्स है। और मॉस्किटो की जो तीसरी वैरायटी है जिसको हम एडीज़ कहते हैं, ये बच्चों डेंगू वायरस जो है, डेंगू वायरस जिससे डेंगू फीवर होता है, है ना, उस डेंगू फीवर का वेक्टर है। तो तीन मॉस्किटोज पहले समझा चुका हूँ, फीमेल ही हमारा खून पीती है, मेल खून नहीं पीते हैं, मेल कभी भी खून नहीं पीते हैं, फीमेल ही खून पीती है। और हमारे पास ये तीन मॉस्किटोज हैं, एनोफिलीज, क्यूलेक्स और एडीज, और ये तीनों तीन अलग अलग डिजीजेस की वेक्टर्स है। एनोफिलीज प्लाज्मोडियम की वेक्टर है, मलेरिया होता है उससे। क्यूलेक्स जो है वो वुचेरेरिया बैंक्रॉफ्टाई जो हमारा फिलेरियल वर्म है वो उसका वेक्टर है। और ये एक हमारे पास एडीज़ जो है एक और मॉस्किटो है, इससे डेंगू फैलता है बच्चों। तो ये हमारे पास हो गए। एक और एग्जांपल आजकल बड़ा फेमस भी हो रहा है और वो है ग्रिगेरियस पेस्ट्स। प्रेजेंटली आपने सुना भी होगा कि पाकिस्तान से एक टिड्डी दल आ रहा है, तो वो टिड्डी दल बेसिकली यही है ग्रिगेरियस। ग्रिगेरियस का मतलब होता है बेटा ग्रुप बना के रहना, और बड़े बड़े ग्रुप होते हैं, है ना। हिंदी में उस ग्रुप के लिए एक बहुत ही बढ़िया शब्द है जिसको, जिससे आप समझ जाओगे कैसे लिखते हैं, झुंड बना के रहना। झुंड की मात्रा कौन सी होती है मुझे नहीं पता, तो छोड़ देते हैं हम, हिंदी में लिखते ही नहीं इसको। तो ये ग्रुप बना के रहते हैं बड़े बड़े। अभी आपने देखा होगा, इसका भी मैं फ़ोटो मैंने आपके लिए तैयार करके रखा हुआ है। अ, कैसे आते हैं ये, ये इस तरह के होते हैं, ग्रास ऊपर जैसे ही दिखाई देते हैं बच्चों, टिड्डी जिसको अपन कहते हैं। ये देखो ये टिड्डी आजकल इंडिया में आई हुई है, ये अभी बाढ़ में, ये पाकिस्तान से और उधर अफ्रीका से ये आती है, ईरान और उस तरफ से उन देशों से आती है, गर्म जो जगह है जहाँ सैंड रहती है, ग्रास ऊपर जैसे ही होते हैं और इतनी बड़ी संख्या में आते हैं कि ये जिस किसी पेड़ पर बैठ गए और आठ नौ घंटे बैठे हैं तो उस पेड़ के ऊपर नील हरा कलर का एक छोटा सा टुकड़ा तक नहीं छोड़ते हैं, सारा खा खुआ के फसलें बर्बाद कर देते हैं, खेत बर्बाद कर देते हैं। इस तरह से ये उड़कर आते हैं। तो they are basically gregarious pest हैं, बड़ा नुकसान पहुंचाते हैं, पेड़ भी खा जाते हैं, फसलें भी खा जाते हैं, सब कुछ खा जाते हैं। इतनी तेज़ी से, इतनी ज़्यादा संख्या में ये आते हैं कि जब ये उड़ते हैं तो कई बार सनलाइट जो है वो नहीं आ पाती नीचे, ऐसा झुंड का झुंड ये इस तरह से। देखो मेरे पास एक और इमेज है, आप देख सकते हो, ये देखिए, तो ये इस तरह से फैलते हैं, इतने बड़े ये हो जाते हैं, ये दिख रहा है आपको। और अभी रिसेंटली तो न्यूज़पेपर में इन इंडिया में आपने सब जगह सुना ही होगा कि आए हुए हैं ये, और हर तीन चार, हर तीन महीने में ये ब्रीडिंग करते हैं और इंडिया पर पर्टिकुलरली ये अटैक इस तरह से करते रहते हैं। ग्रिगेरियस पेस्ट, नाम क्या है इसका? नाम है बच्चों इसका लोकस्टा, साइंटिफिक नेम लोकस्टा, टिड्डी दल जिसको हम कहते हैं वो ये है। और एक लास्ट एग्जाम्पल और रहा था, अच्छा वो मैंने आपको बता दिया, लिम्यूलस और मुझे बताना था जो कि लिविंग फॉसिल है। तो पहले हम बात कर चुके हैं, I hope ये सबसे पहले एक एग्जाम्पल हमने मीरोस्टोमेटा में डिस्कस कर लिया है, ये रहा बच्चों। तो इसकी क्या खास बात है, ये ध्यान रखना है कि ये एक लिविंग फॉसिल है। तो इसी के साथ हमारे आर्थ्रोपोडा के सारे एग्जाम्पल्स कंप्लीट होते हैं बच्चों। जो मेन एग्जाम्पल जितने भी थे वो सारे मैंने पढ़ा दिए हैं, ये आपको लिखने ही पड़ेंगे, नोट्स बनाने ही पड़ेंगे, you have no other option, और याद भी रखना पड़ेगा। चलो बच्चों, थैंक यू वेरी मच, आज इतना ही करते हैं हम।